Hello friends, welcome to swing trade. Friends, इस वीडियो में हम बात करेंगे Mahindra and Mahindra finance company के बारे में। इस कंपनी में अभी कुछ अपॉर्चुनिटी नज़र आ रहा है, तो इसी बेस पे हमने ये स्टॉक को सिलेक्शन किए हैं। और ये स्टॉक जो सिलेक्शन किया हुआ है फ्रेंड्स, ये स्टॉक को swingtrade के लिए हम सिलेक्शन किए हैं। अगर आप लॉन्ग टर्म होल्डिंग के लिए स्टॉक को लेना चाहते हैं, ये वीडियो को आप स्किप करके चल सकते हैं। अगर आपका पोर्टफोलियो में ये स्टॉक है तो कहाँ तक जा सकता है उसका अगर टारगेट आपको देखना है, या तो फिर आपको ये स्टॉक को सेल करने का मूड में है तो आपको ये वीडियो जरूर देखना चाहिए। आप आखिर तक ये वीडियो में जरूर बने रहिए। तो स्टॉक कहाँ तक जा सकता है उसके लिए हम डिटेल एनालिसिस करेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स आप सबको एक बार ज़रूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ में आप यहाँ पे चैनल पे ज़रूर विजिट कर लीजिए। चैनल पे जब विजिट करेंगे तो यहाँ से आपको काफ़ी सारे स्टॉक का एक डिटेल्ड एनालिसिस मिल जाएगा। यहाँ पे अगर आप आएंगे तो यहाँ पे काफ़ी सारे swingtrade का स्टॉक है जो कि आपके पोर्टफोलियो में रहेगा। तो कौन सा पोर्टफोलियो में कौन से टारगेट तक आपको लेके चलना है, वीडियो जब थोड़ा सा एनालिसिस देखेंगे आपको खुद को भी समझ में आ जाएगा, ताकि आप वो स्टॉक को फंडामेंटली वो स्टॉक को होल्ड करके चल सकते हैं। अभी का जो माहौल चल रहा है इस हिसाब से स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा गिरावट आ रहा है। यहाँ पे काफ़ी सारे स्टॉक को लॉस में काफ़ी सारे लोग सेल करके निकल जाते हैं। तो अगर आपने कोई भी स्टॉक बाय किए हैं तो वहाँ पे कौन से टारगेट पे आपको निकलना है, वीडियो जरूर देख लीजिए। अगर आप बिगनर है स्टॉक मार्केट में, अगर आपको पोर्टफोलियो बिल्ड करना नहीं आता है फ्रेंड्स, ये वीडियो जरूर देख लीजिए जो कि 50,000 का पोर्टफोलियो है। ये स्टॉक को हम कैसे सिलेक्शन किए हैं और कौन सा कौन सा स्टॉक सिलेक्शन किए हैं, आप अगर एक बार जरूर ये वीडियो को देखेंगे ना तो आपको बहुत अच्छा सा नॉलेज मिल सकता है। ये एक वीडियो है और एक यहाँ पे भी एक वीडियो है जो कि आप देख के बढ़िया सा पोर्टफोलियो बना सकते हैं। SIP mode में स्टॉक को कैसे सिलेक्शन करके और कौन सा एंट्री पॉइंट होना चाहिए, कौन सा कौन सा स्टॉक होना चाहिए, कितना स्टॉक होना चाहिए, ये वीडियो को जरूर देख लीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं। हम जो बात करेंगे अभी महिंद्रा फाइनेंस के बारे में। ये जो महिंद्रा फाइनेंस है ये लोन प्रोवाइडिंग करता है, क्योंकि ये जो कंपनी है पहले ये तो महिंद्रा ग्रुप का ही कंपनी है। देखिए यहाँ पे अगर आएंगे तो यहाँ पे देखेंगे Mahindra finance is providing the new car and ये जो कार हुआ, ऑटो हुआ, ट्रैक्टर हुआ, यहाँ पे महिंद्रा ग्रुप की जो भी शोरूम के पास में जो भी गाड़ियाँ होती है, गाड़ियाँ सेल करने का टाइम पे वहाँ पे वो गाड़ी का जब फाइनेंस किया जाता है तो वहीं पे वही महिंद्रा फाइनेंस उनको लोन प्रोवाइडिंग करता है। तो उसी बेसिस पे अगर हम यहाँ पे भी महिंद्रा फाइनेंस यहाँ पे लोन प्रोवाइडिंग करने के साथ में हाउसिंग फाइनेंस को भी यहाँ पे लोन प्रोवाइडिंग करते हैं, उसके साथ में पर्सनल लोन भी प्रोवाइडिंग करते हैं। यहाँ पे financing to small and medium enterprises को भी प्रोवाइडिंग करती है, इंश्योरेंस ब्रोकिंग और म्यूचुअल फंड का डिस्ट्रीब्यूशन सर्विस भी है। तो पोर्टफोलियो बढ़िया से डाइवर्सिफिकेशन है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम जाके बात करेंगे तो यहाँ पे स्टॉक एक मिड कैप स्टॉक है जो कि 19,000 करोड़ का मार्केट कैप है। और कंपनी का जब हम देखेंगे यहाँ पे प्रमोटर प्लेज जीरो है। अगर हम यहाँ पे देखिए ये कंपनी का जो बुक वैल्यू है 124 का अभी बुक वैल्यू चल रहा है। अगर हम कंपनी का करंट प्राइस देखेंगे 157 है, मतलब नियर टू बुक वैल्यू चल रहा है ये कंपनी का स्टॉक, ठीक है। अगर ऑल टाइम हाई का हम बात करेंगे तो यहाँ पे 328 है, ऑल टाइम हाई 328 पे चल रहा है मतलब था, तो यहाँ से 50% डिस्काउंट पे स्टॉक अभी बिल्कुल अवेलेबल है। तो इस हिसाब से हमें लेना चाहिए कि अवॉइड करना चाहिए, चलिए उसके बारे में भी हम बात करेंगे फ्रेंड्स। अगर यहाँ पे हम क्वार्टरली रिजल्ट में जाएंगे तो क्वार्टरली रिजल्ट यहाँ पे देखिए 2929 करोड़ का सेल्स हुआ है, रेवेन्यू है। तो यहाँ पे लास्ट क्वार्टर के में अगर हम देखेंगे यहाँ पे सितंबर में 3035 करोड़ का यहाँ पे सेल्स हुआ था। तो सेल्स में फ्लैट रहा है, सेल्स थोड़ा सा गिरावट है। तो इस हिसाब से अगर हम यहाँ पे नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो यहाँ पे 351 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट था, अभी 1100 करोड़ का प्रॉफिट नेट प्रॉफिट है। तो अगर हम हर साल का एक नेट प्रॉफिट अभी अगर देखते हैं तो यहाँ पे हर एक साल में रेवेन्यू अगर हम देखेंगे, रेवेन्यू तो ग्रोइंग होते जा रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, रेवेन्यू तो बढ़िया से ग्रोइंग होते जा रहा है। लेकिन अगर स्टॉक में अगर हम देखेंगे तो अभी एक दो साल से तो प्रॉफिटेबिलिटी जनरेट इतना ज़्यादा नहीं है। तो यहाँ पे सेल्स तो बढ़िया से ग्रोइंग होते जा रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर हम बैलेंस शीट की बात करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे बैलेंस शीट में भी रिजर्व बढ़िया से ग्रोइंग होते जा रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। रिजर्व में अभी देखिए 11,000 करोड़ का 11,846 करोड़ का रिजर्व यहाँ पे मार्च 2020 को था। उसके बाद में मार्च 2021 को यहाँ पे 15,530 करोड़ का रिजर्व है, अभी भी वही 15,018 करोड़ का रिजर्व है। रिजर्व तो बढ़िया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर यहाँ पे इन्वेस्टर के बारे में बात करेंगे, प्रमोटर कौन है, promoter Mahindra and Mahindra limited है, तो महिंद्रा ग्रुप की कंपनी है। अगर यहाँ पे देखेंगे इन्वेस्टमेंट FII का भी अच्छा सा इन्वेस्टमेंट है, जो कि पिछला क्वार्टर में 17.94 का परसेंटेज था, अभी 18.99% का स्टेक है। अगर हम DII की बात करेंगे तो यहाँ पे 15.80% का DII के पास में होल्डिंग है। अगर हम पब्लिक के बारे में बात करेंगे, पब्लिक के पास में 12.78% का होल्डिंग है फ्रेंड्स। अगर ये स्टॉक का हम एक बार आज का दिन का अगर हम देखेंगे, यहाँ पे डिलीवरी परसेंटेज आज का दिन में 30 लाख क्वांटिटी ट्रेडेड हुआ है। यहाँ पे 11 लाख क्वांटिटी यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है, जो कि 37% डिलीवरी उठाया गया है फ्रेंड्स। तो इस हिसाब से अगर हम एक बार चार्ट पैटर्न जाके स्टडी करेंगे तो यहाँ पे कौन सा एंट्री लेवल हमारे लिए सही रह सकता है या तो फिर कौन सा टारगेट हमारे लिए सही रह सकता है। तो यहाँ पे देखिए, अगर हम देखते हैं यहाँ पे इसका एक वीकली चार्ट पैटर्न देखते हैं तो 2007 से लेके, ठीक है, 2007 से लेके स्टॉक का अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे 2018 तक यहाँ पे बहुत बढ़िया सा यहाँ पे एक मोमेंटम बना हुआ था, स्टॉक ने बहुत अच्छा रिटर्न भी दिया था उस टाइम पे। लेकिन जहाँ पे ऑटो सेक्टर में गिरावट आया उसके बाद में ये स्टॉक में भी गिरावट है।
ये स्टॉक अभी यहाँ पे ऑल टाइम के बाद में यहाँ पे 2018 से लेके 3 साल हो गया, अभी ये डाउन ट्रेंड में चल रहा है। तो इस हिसाब से इसको तो हम लॉन्ग टर्म के लिए सिलेक्ट तो नहीं कर रहे हैं फ्रेंड्स, मैं पहले बोल देता हूँ। ये जो स्टॉक हम सिलेक्ट कर रहे हैं तो इसको swingtrade के लिए सिलेक्ट कर रहे हैं और इसका टारगेट क्या रहेगा तो उसके लिए भी हम डिटेल एनालिसिस करके इसको समझने की कोशिश करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। अभी ये वीकली चार्ट पैटर्न लगाया हुआ है तो इसको पहले डेली का कैंडल स्टिक कर लेते हैं, ठीक है। कैंडल स्टिक डेली का कर लिए। उसके बाद में अगर इस स्टॉक में हम अगर जाके अभी देखते हैं तो यहाँ पे जो रेड कलर का लाइन है 100 डे का मूविंग एवरेज है, यहाँ पे 200 डे का मूविंग एवरेज है जो है ब्लैक कलर का लाइन है। फ्रेंड्स अगर आपको कैसे मूविंग एवरेज सेट करना है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, जरूर आप विजिट करके देख सकते हैं। फ्रेंड्स अगर इस स्टॉक में हम देखते हैं तो यहाँ पे ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, ठीक है ना। यहाँ पे ये जो एक लेवल है ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, ठीक है। काफ़ी बार स्टॉक ने यहाँ पे सपोर्ट लिया है, तो इस हिसाब से मेरे हिसाब से स्टॉक यहाँ पे सपोर्ट जरूर ले सकता है, ठीक है। यहाँ पे जो लेवल है ये लेवल पे जरूर स्टॉक रुक सकता है, जो कि 152 का लेवल तक स्टॉक यहाँ पे एक बार सपोर्ट लेने के लिए जरूर कोशिश करेगा। तो यहाँ पे अगर सपोर्ट ले लेता है स्टॉक तो स्टॉक का जो पहला टारगेट है आपको, इसका जो पहला टारगेट है यहाँ तक आएगा, ठीक है। जो पहला इसका टारगेट है 206 तक जरूर आ सकता है ये स्टॉक। ये मीडियम टर्म में हो सकता है ये 3 मंथ्स में भी ये स्टॉक का टारगेट 35% का गेन दे दे, ठीक है। लेकिन अगर आपको नेक्स्ट टारगेट के लिए अगर वेट करना है तो ये जो नेक्स्ट टारगेट है ना ये स्टॉक में, ये टारगेट आपको जरूर देखने को मिल सकता है, ठीक है। ये स्टॉक का मैं तो आपको बताऊंगा कि ये टारगेट तक आप जरूर होल्ड कीजिए, ठीक है। मेरा मानना है ये टारगेट जरूर यहाँ तक आ सकता है, क्योंकि स्टॉक काफ़ी अभी अगर हम देखेंगे ऑल टाइम हाई की चार्ट पैटर्न यहाँ पे देखिए, बिफोर कोरोना स्टॉक का प्राइस कहाँ पे था, 242 के पास में था, ठीक है। अगर बिफोर कोरोना की हम बात करेंगे तो यहाँ पे 242 के पास में था। उसके बाद में भी और एक यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, उसके बाद में सॉरी उसके बाद में भी रेजिस्टेंस यहाँ पे अगर देखेंगे तो 300 के पास में भी रेजिस्टेंस है। लेकिन मेरा हिसाब से मेरा ये मानना है अगर आपको इस स्टॉक को होल्ड करना है तो आपको पहला लेवल जो है अब ये 3 मंथ्स में ये टारगेट आपका अचीव हो जाएगा, जो कि 206 का लेवल है, बड़ा इजीली अचीव हो जाएगा। ये लेवल आपको बड़ा इजीली अचीव हो जाएगा। लेकिन अगर आपको नेक्स्ट लेवल तक होल्ड करना है तो स्टॉक को ये लेवल तक होल्ड जरूर कीजिए, जो कि 223 लेवल तक, ठीक है। अगर आप ये 223 लेवल तक अगर होल्ड करके चलते हैं ये स्टॉक में आपको एक यहाँ पे एक 48% 47% का गेन मिल सकता है, जो कि ये आपका ज़्यादा दिन नहीं रहेगा फ्रेंड्स। ये आपको अगर इस स्टॉक को 6 मंथ्स होल्ड करके चलते हैं तो आपको एक 46% 47% का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स। लेकिन कोई भी स्टॉक आप बाय कर रहे हैं ना, तो आप अगर कोई एक मतलब टाइम फ्रेम पे अगर चूज करके चल रहे हैं कि हमें 6 मंथ्स पे ये टारगेट अचीव हो जाएगा, लेकिन अगर फिर भी और थोड़ा सा टाइम लगता है स्टॉक को टाइम दीजिए, ठीक है। ऐसा हो सकता है स्टॉक काफ़ी दिन तक, अभी देखिए काफ़ी दिन तक कंसोलिडेशन में रहेगा तो 1 वीक में यहाँ तक आ जाएगा, उसके बाद में फिर से नीचे आ जाएगा। उस टाइम पे आप फिर परेशान होंगे कि यार यहाँ तक तो चला गया था, फिर भी मैंने प्रॉफिट बुकिंग नहीं किया, स्टॉक यहाँ पे काफ़ी दिन तक ऐसे कंसोलिडेशन में चला गया, तो फिर भी टारगेट प्राइस ये मतलब लास्ट में 1-2 वीक्स में अचीव हो सकता है, ठीक है।
आपको स्टॉक मार्केट को कभी टाइमिंग नहीं करना है, हमेशा अगर स्टॉक में बने रहेंगे तो ही आपको गेन मिलेगा, ठीक है। इसमें मैं भी पोजीशन बना के बैठा हुआ हूँ, लेकिन मेरा टारगेट अभी तक नहीं आया है। मेरा टारगेट, मैंने जो टारगेट लिया हूँ यहाँ पे 223 तक लिया हूँ, फिर भी स्टॉक का प्राइस यहाँ तक आके नीचे आ गया। तो क्या करना है, होल्ड करना है, और कुछ रीजन नहीं है। जहाँ पे हमें स्टॉक मार्केट में 40% का गेन के लिए हमने ये स्टॉक को सिलेक्शन किए हैं, जहाँ तक 47% का गेन के लिए स्टॉक में बाई करके चले हैं, तो वहाँ तक होल्ड करेंगे। हो सकता है हमें वो स्टॉक का टारगेट हमें 6 मंथ्स में मिल जाए, हमें हो सकता है 8 मंथ्स मिल जाए, हो सकता है 1 साल भी लग जाए, क्योंकि हमें 47% का गेन भी तो है, ये भी तो हमें मानना पड़ेगा ना। तो इसीलिए अगर आपको ऐसा स्टॉक में अगर एंट्री लेना है तो उस हिसाब से खुद का एनालिसिस कर लीजिए, 3 to 5% का इन्वेस्टमेंट कीजिए, तो आराम से बैठिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। swingtrade में अच्छा सा पैसा बनता है। ये जो है ना, काफ़ी सारा फ्रेंड्स का काफ़ी सारा सवाल था कि swingtrade आप बता नहीं रहे हैं, कुछ दिन से फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग स्टॉक बता रहे हैं, तो हमें भी तो कुछ swingtrade दे दो तो हम उसमें भी पोजीशन बनाएंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको बनाना है पोजीशन, ये स्टॉक में भी बना के चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर आपको और कोई देखेंगे, देखिए ये स्टॉक का RSI भी देख लीजिए, RSI भी 30 के पास में चल रहा है, ठीक है, एक बढ़िया जोन पे RSI भी अवेलेबल है। तो इस हिसाब से अगर ये स्टॉक आपको अच्छा लगता है, ये स्टॉक में आप बिल्कुल आप एक पोजीशन बना के चल सकते हैं, बढ़िया सा स्टॉक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। और जहाँ तक का ये बात है, ये स्टॉक में अगर आप बोलेंगे ये स्टॉक मेरा अगर और कुछ स्टॉक में देखना है, फिर से फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे ये स्टॉक का जो टारगेट आप रखेंगे 223 पे आपको जरूर प्रॉफिट बुकिंग करना है। ये स्टॉक को swingtrade के लिए लेना है, ये स्टॉक लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो के लिए मैं नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करते हैं फ्रेंड्स। अगर आपके पोर्टफोलियो में कोई भी स्टॉक है ना, अगर फिर भी आप अगर बैक टेस्ट करना चाहते हैं, मेरा कहने का हिसाब से आप एक बार यहाँ से आप आ सकते हैं, प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, यहाँ से जाके एक बार swing trade stocks को देख लीजिए। यहाँ पे अगर आप देखेंगे ना, काफ़ी सारा स्टॉक हमारा है जो कि अभी भी बाइंग लेवल के नीचे चल रहा है, हमारा प्रॉफिट बुकिंग अभी तक नहीं हुआ है। मैंने जब से वीडियो बनाया है आप तब से नोट करके चलेंगे, जहाँ पे टारगेट प्राइस बताया वहाँ तक आया नहीं। अगर आपको उसमें भी पोजीशन बनाना है तो भी बना के चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, बहुत सारा स्टॉक है, ठीक है। आप IGL को भी कंसिडर कर सकते हैं, HDFC AMC को भी कंसिडर कर सकते हैं, हिंदुस्तान यूनिलीवर को कंसिडर कर सकते हैं, दौलत को भी कंसिडर कर सकते हैं, कावेरी सीड्स को भी कंसिडर कर सकते हैं, JM financial को भी कंसिडर कर सकते हैं, बहुत सारा स्टॉक है, स्पंदना को भी कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है, बहुत सारा स्टॉक है। लेकिन पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन जरूर रखिए, उसमें मैक्सिमम 5% इन्वेस्टमेंट कीजिए, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मत कीजिए फ्रेंड्स, ठीक है। फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।